Hello friends welcome back to my Channel आज हम Christmas special में एग्लेस coconut cookies बना रहे हैं जिसे बनाना बहुत आसान है इस वीडियो में हमने cookies ko without oven याने coherent में भी bake करके बताया है और oven में भी bake करना बताया है तो यह video आप लाज तक जरूर देखें यह जो cookies देख रहे हैं यह हमने कुकर में bake किया है तो चलिए बनाते हैं कोकोनट कुकीज अगर आप मेरे चैनल पर फर्स टाइम विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बैल आइकन जरूर से प्रेस कीजिए क्योंकि जबी भी मेरा निव वीडियो आएगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जो एकदम फ्री है यह कोकोनट कुकीज की इंग्रीडियंट है आप इने फॉलो किजिए हमने एक कब मैदा ले लिया है और हाफ टी स्पून हम बेकिंग पाउडर इसमें एड करेंगे और इसको हम सीव कर लेंगे इसी में हम हाफ कब नारियल का पुराधा जो आराम से मार्केट में मिल जाता है इसे डैसिकेटेड कोकोनट भी कहते हैं वह भी हम इसमें एड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे एक साइड रग देंगे तो यहां हमने एक बाउल ले लिया है और इसमें हाफ कब से थोड़ा कम हम पावडर शुगर लेंगे आप शुगर अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज्यादा कर सकते हैं और यहां हमने 50 क्राम के करीब बटर लिया है जो रूम टेमरेचर का है देखिए इस तरीके से सॉफ्ट है यह हम आपको बता दें देखिए इस तरीके से या तो अगर आपके पास मेल्टेट है तो आप मेल्टेट भी यूज कर सकते हैं अगर फ्रेज का रखा हुआ एकदम जो कोल्ड होता है वह आप इसमें यूज ना करें बटर को तो हम किसी विश्क के या तो स्पैचूला की मदद से इसको हम मिक्स करेंगे और हम इसे बाद में फेटेंगे तो अभी हमें इससे मिक्स कर लेते हैं और हमें इसे इतना फेटना है यह एक अच्छा सा ख्रीमी सा स्मूध सा एक पेस्ट सा त्यार हुजाये मेरे पास एक बीटर तो मैं भीटर इसको विटने भी टाइना हूँ, तो देखिए यह बेटर कितना अच्छा सा हो गया है, हमारा बटर का कलर भी चेंग gr हो गया है तो यह हमारा ready हो गया है, इसका आगे का प्रोसेस करेंगे हो इस mixture में हमने जो मैदा stains करके रका THANA वह थोड़ा-थोड़ा करके इसमें एड करेंगे और उसको इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे और एक डो तियार कर लेंगे अगर आप ये कुकी बनाएं तो जो हमने मेजर्मेंट बताएं आप उसके हिसाब से बनाएंगे तो बिल्कुल हमारी तरह कुकी बनेगी जैसी एकदम लाइट वेट और बहार से क्रंची अंदर से थोड़ी सी सौगी और बहुत ज्यादा टेस्टी तो आप इस रेसिपी को जरू ट्राय करें बहुत इसी है और इसे हमने कुकर में भी बेक करना बताया है हमने ठोड़ा ले लिया है इसी हम एक साथ मेहीं डालेंगे हम इसपून की मढदद से थोड़ा थोड़ा करके डालके और उसका डो तियार करेंगे हमें बसिकरीस्वफ डो ही तियार करना है चुक्तव हमने अभी तक त्रीसपून मिल्क डार लिया है टोटल हमें यहां पे 6 स्पून मिल्क लग गया है और मैदे की वच्छे से थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है तो आप अपने मैदे के इसाब से एक सौफ डो तियार कर सकते हैं 6 और 7 इस्पून लग सकता है आपको या उसे कम भी लग सकता है तो देखिए डो हमारा रेडी हो गया है देखिए इतना सौफ डो होना चाहिए जिसे हम हाथ से अराम से मैनेज कर सकें तो इसको हम कवर करके 10 मिट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे और तक तक हम अपना कुकर को प्रीईट कर लेंगे याप कड़ाई ले सकते हैं या कोई भगोना ऑऊ ले सकते हैं और उसका इस तरीके से कोई भी स्टेंड राग दे या तो प्लेट रख सकते हैं अब दस मिन के लिए छोड़ देंगे, यह बेकिंग टिन है, केक टिन जो होता है, उसको हमने बटर से ग्रीज कर लिया है, और यह बेकिंग ट्रे है, इसको भी पार्चमें पेपर लगा लिया है, तो हमारे 10 से 15 मिनिट हो गए है, और हम अब इस डो के, कुकी सिएर करेंगे, हमने डो के 16 पेड़े तियार कर लिये हैं, और इस तरीके से हम कुकी सिएर करेंगे, हातों में लेके, हतेली के बीच में लखके, उसे तिकिये से रोल रोल करें, और कुकी समारी रेटी हो जाएगी, थोड़ा सा फिंगर से उसको प्रेस कर दें, एक और हम बना देते हैं, तो देखिए, इस तरीके से रोल करेंगे, और इस तरीके से फिंगर से उसको थोड़ा सा प्रेस कर देंगे, और एजिस को ऐसे क्लीन कर लेंगे, तो यह हमारी कुकी सियार हो रही है, और हम इन्हें साइड में रखते जाएंगे, हमने यहाँ पर हाफ का देसिकेटिड कोकरनट जो होता है, नारियल का बुरादा वह हम लेंगे और रोलिंग के लिए वह काम आएगा, तो देखिए, इस तरीके से हम कुकी उठाएंगे और इस तरीके से उसको कोकोनट के बुरादे में, यानि डेसिकेटिड कोकोनट में हम ऐसा रोल कर देंगे, और देखिए हमारी कुक इसे रोल कर लेंगे और बेकिंग ट्रे में प्लेस करते जाएंगे सभी कुकीज हमने रेडी कर लिया है सबसे पहले हम कुकर में बेक कर लेते हैं तो देखिए कुकर प्री हीट हो चुका है हमारा और हमने देखिए बेकिंग टिन में जो हमाई कुकी से इसको प्लेस कर दिये हैं आप किसी स्टील की प्लेट में या ऐलुमिनियूम की प्लेट में भी इसे बेक कर सकते हैं और देखे हमने कुकी के बीच में थोड़ा गैप रखा है आप भी इसी तरीके से रखी क्योंकि बेक होने के बाद में थोड़ा इस्पैंड होती है तो हमने इसे कुकर को कवर कर दिया है गैस की फ्लेम लो मीडियम हीट कर देंगे और इसे 20-25 मिट के लिए हम बेक करेंगे और बीच में हम इसे एक बार चेक करेंगे हम अवन में भी बेक करने के लिए रख देते हैं करिए के लिए यह तो चलिए हम कुकर वाली कुकीज को चेक कर लेते हैं तो हमने कुकर खोल लिया है और देखिए यह नीचे से पलट के देख लेते हैं देखिए इसना अच्छा सा कलर आ गया है दस से बारा मिनिट हुआ है अभी तो हम इसे पलट देंगे सबी कुकी इसको ताकि वो जो उपर वाला हिस्सा है वो भी ब्राउन हो जाए उसका इस तरीके से और हम कुकर बंद कर देंगे और वापिस वैसे ही लो मीडियम हीट पर हम इसको बेक करेंगे तो साथ से आर्ट मिनिट के बाद भी हम एक बार और चेक कर लेंगे तो देखिए टैन मिनिट में हमारा दोसरे तब से भी इसका कलार बहुत ही अच्छा आ गया है मतलब हमारी कुकी इस बेक हो गई है आप हम इसे एक कूलिंग रैक में रख देंगे और ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और ठंडा हो जाएगा तो फिर एक एयर टाइट कंटेनर में रखके इसको 15 देस तक आप अराम से इंजाए कर सकते हैं कुकर में बेक होने के लिए कुकिंग टाइम हमें 22 मिनिट्स लगे तो चलिए हम अबन वाली भी कुकी चेक कर लेते हैं यह दिकी 7 मिनिट्स हुए अभी और यह हलका सा इसमें कलाराना स्टार्ट हो गया है तो एट मिनिट्स और लगे यहने टोटल टाइम हमारा 16 मिनिट्स लगे इसको बेक होने में और देखी कितना अच्छा सा कलार आ गया है तो आपके अवन में कम और ज्यादा टाइम लग सकता है तो आपको इसे नजर रखना होगा ताकि गोल्डन हो और हम इसे निकालने तो इसन कुकीज को ठंडा करने के बाद में एक एर टाइट कंटेनर में आप 15-20 दिन तक रखकर अंजवाय कर सकते हैं तो आपको यह मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंड बॉक्स में जरूर से बताएं अगर मेरी रेसिपी पसंद आ गई है तो इसको लाइक तो बनता है तो इसको झाल